नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं आपके लिए लेकर आया हूं सोलह, सत्रह, अठारह और उन्नीस मार्च का Dainikrashifal. आइए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, आपको ये बताते हुए बेहद खुशी भी हो रही है कि एक नया मोटिवेशनल चैनल हमने शुरू किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप उस चैनल पर क्लिक करें, उसे सब्सक्राइब करें और उसे अपना उतना ही सहयोग और प्यार दें जितना आपने इस चैनल को दिया है। पहली राशि लेते हैं Aries, Mesh Rashi. सोलह मार्च का दिन आपके लिए सुखद रहेगा। परिवार के साथ आपके संबंध बड़े ही मधुर और अच्छे हो जाएंगे। अगर परिवार में किसी प्रकार की समस्या का समाधान नहीं हो रहा था तो उस समस्या से भी आपको निकलने का मार्ग सोलह मार्च को मिल जाएगा। परिवार में किसी प्रकार की खुशखबरी आ सकती है। परिवार की महिलाओं की ओर से भी आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। ऐसा संभव है कि कोई बहुप्रतीक्षित योजना जो आपके परिवार के लिए थी उसमें आपको कोई उसमें आपको किसी प्रकार की सफलता भी प्राप्त हो जाए। सत्रह मार्च के दिन स्वास्थ्य लाभ होगा। परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य में भी स्वास्थ्य लाभ की संभावना बनी है। अगर किसी बिगड़े रिलेशनशिप को आप ठीक करना चाहते थे तो उसके लिए सत्रह मार्च के दिन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सब के अलावा सत्रह मार्च के दिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी किसी समस्या का समाधान ढूंढने के लिए भी। आप अगर अपने जीवन में किसी भी प्रकार से अपने पर्सनल लाइफ को एक नया आयाम देना चाहते थे तो उसकी शुरुआत करने के लिए जो सबसे बेहतर दिन है वो सत्रह मार्च का है। अठारह मार्च का दिन आपके लिए थोड़ा सा धन की समस्याओं को लेकर के आ रहा है। इस दिन पैसे की तंगी का आपको सामना करना पड़ सकता है अथवा ऐसी सिचुएशन आ सकती है जब धन आपके किसी काम नहीं आए। इसके लिए आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अपनी समस्या को दो दिन के लिए टाल दें। अठारह और उन्नीस मार्च के लिए उसे टालें, क्योंकि अठारह तारीख आपकी धन की समस्या को लेकर के आ रहा है और उन्नीस तारीख आपके लिए बढ़िया नहीं है। अतः इन दोनों दिनों में किसी प्रकार की समस्या को टालने की कोशिश करें, उस समस्या में इन्वॉल्व होने की कोशिश बिल्कुल ना करें। जितना ज्यादा हो सके चीजों को इग्नोर कर दें। अठारह मार्च के दिन आप अगर अपनी समस्या का समाधान चाहने, फिर से अठारह मार्च के दिन अगर आपको लगता है कि आप किसी से उधार इत्यादि लेकर अपनी समस्या का निपटारा कर सकते हैं तो ऐसी कोशिश ना करें, आपको इसकी सलाह नहीं दी जा रही है। अठारह मार्च के दिन अपने धन के प्रबंधन को लेकर के काफी ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। धन के मामले में आपको धोखा दिए जाने की संभावना बनी हुई है। उन्नीस मार्च के दिन आपकी कोई बनी बनाई योजना औंधे मुंह गिर सकती है। आपको कोई ऐसा नुकसान हो सकता है जो आपके लिए बहुत बड़ा हो। यहां पर जो भी नुकसान होगा उस नुकसान की भरपाई निकट फ्यूचर में, भविष्य में होगी या नहीं, इसके बारे में आज कुछ कहना बहुत ज्यादा पॉसिबल नहीं हो रहा। लेकिन फिर भी अगर आप चीजों को थोड़ा सा टाल देते हैं, गंभीर निर्णय नहीं लेते हैं अपनी समस्या के समापन के लिए या अपने काम को खत्म करने के लिए बहुत ज्यादा जल्दबाजी नहीं करते हैं उन्नीस मार्च को, तो चीजें आपके फेवर में आ सकती हैं। यानी एक तरीके से ये समझें कि अगर कुछ बुरा हो रहा है तो उसमें ज्यादा हस्तक्षेप ना करें। आपके द्वारा किया गया हस्तक्षेप आपको नुकसान पहुंचा सकता है।
अगर आप चीजों को टाल देते हैं तो अगले दिन यानी कि बीस मार्च को चीजें आपके फेवर में वापस आ जाएंगी। अतः अठारह मार्च को धन से संबंधित मामलों में सतर्कता बरतें और उन्नीस मार्च को सभी मामलों में सतर्कता बरतें, किसी को सलाह इत्यादि ना दें, दूसरों से राय इत्यादि ना लें। इन चारों दिनों में से सत्रह और उन्नीस तारीख प्रेम संबंधों के लिए बढ़िया नहीं है। व्यापार के लिए उन्नीस तारीख बढ़िया नहीं है। प्रेम संबंधों के लिए सोलह और अठारह मार्च अच्छे हैं। व्यापारिक संबंधों के लिए व्यापारिक दृष्टि से सोलह, सत्रह और अठारह मार्च अच्छे हैं। तो दोस्तों, यह था Dainikrashifal सोलह, सत्रह, अठारह और उन्नीस मार्च के लिए। मेरा प्रोग्राम आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।